स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में देखेंगे सेवन क्लास का मंथली असेसमेंट फरवरी माह का 2021-22 फरवरी सत्र का, फरवरी माह का सत्र इक्कीस बाईस। हिंदी, इंग्लिश, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, संस्कृत सभी का है साठ नंबर का क्वेश्चन। ठीक है, तो चलिए फटाफट इसका आंसर देखते हैं। ये हिंदी का देख लीजिए, पैसेज पढ़ लीजिएगा, <clears throat> हम आंसर में आएंगे डायरेक्ट, पैसेज पढ़ते रहिएगा, आपके पास होगा पैसेज को पढ़ लीजिएगा, समझ लीजिएगा, उसके बाद आंसर देना है। पहला क्वेश्चन ये है, इन वाक्यों को पढ़िए। ये चार वाक्य, तीन वाक्य दिया हुआ है, इन तीनों को पढ़ के बताना है कौन सही है। कथन ए सही है और दोनों गलत है, कथन ए असत्य है, से सत्य है, तो कौन कौन सही है कौन गलत है ये बताना है। तो तीनों कथन इसमें सत्य है, सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा सही। अगला है आकर्षण का विलोम क्या होता है? आकर्षण का उल्टा विलोम विकर्षण हो जाता है। फिर द्वंद्व समास और अव्ययीभाव समास के दो दो उदाहरण लिखिए। तो जो लिखित वाला है <clears throat> लिखित वाला है उसको लिखित वाला को अभी दिखाएंगे, <clears throat> ये सब लिखित है तो इसको लिखित दिखा रहे हैं। पहले ऑप्शनल वाला देख लेते हैं, जैसे इंग्लिश का ऑप्शनल वाला में देखिए पहला का आंसर हो जाएगा बी नंबर फ्रेंडशिप, दूसरा का हो जाएगा सी ए लॉट ऑफ मनी। ठीक है, ऑप्शनल देख लीजिए, उसके बाद ये चलिए मैथ में तो खैर बना देंगे, पूरा मैथ का बना देंगे, दिए हैं उसको दिखा दे रहे हैं। विज्ञान में देखिए पहला क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन होगा शारीरिक बीमारी, और दूसरा क्वेश्चन का बी नंबर ऑप्शन होगा जल और मिट्टी। उसके बाद सोशल साइंस में देखें तो पहला प्रश्न जो है उसका आंसर हो जाएगा पहला ऑप्शन ए ऑप्शन, दूसरा क्वेश्चन का भी ए हो जाएगा, और तीसरा क्वेश्चन का भी ए नंबर ऑप्शन होगा ग्लोब। उसके बाद संस्कृत में आते हैं तो पहला ऑप्शन का जनक होगा ए, जनका ए, <clears throat> दूसरा का सी ऑप्शन अनेके। फिर इसका आंसर देखेंगे, ठीक। <clears throat> तो चलिए अब आंसर शुरू करते हैं। तो ये आंसर देखिए, समास था द्वंद्व समास। तो द्वंद्व समास का एग्जाम्पल खाली लिखना था, तो माता पिता, तन मन, ज्ञान विज्ञान, धनुवर्ण, तो ये कितना लिखना है, दो तीन लिख लीजिएगा, ठीक है। और इसका मतलब भी इधर लिखा हुआ है, तो मतलब नहीं, समास का उदाहरण खाली है, तो ये तीन उदाहरण आप लिख सकते हैं द्वंद्व समास का। उसके बाद फिर अव्ययीभाव समास का उदाहरण बोला है, तो अव्ययीभाव समास का उदाहरण एक हो जाएगा निसंदेह, यानी बिना संदेह का। उसके बाद ये बेशक एक हो जाएगा, बिना शक का बेशक हो गया, फिर बेनाम हो गया, <clears throat> फिर बेकाम हो गया। तो ये खाली उदाहरण लिखिएगा, गोल जो कर दी उसको, निसंदेह, बेशक, बेनाम, बेकाम, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कविता में नवीन कल्पना करो से क्या तात्पर्य, ये क्वेश्चन था। तो कविता में कवि नए निर्माण की कल्पना की बात करता है। वह देशवासियों से कहता है कि हम भारत के अतीत को भूले नहीं, किंतु भारत के भविष्य के लिए नई नई कल्पना करते रहे, तभी हमारा देश महान बनेगा, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन <clears throat> था, वही कविता एक दिया हुआ था पद, उसमें बोला था इसका मतलब समझाओ। तो ये कविता का प्रथम पद है, इसमें जीवन कल्पना करने को कहा गया है। नवीन कल्पना से ही नया समाज, नया राष्ट्र का निर्माण संभव है। नवीन कल्पना के माध्यम से हम पुरानी नीतियों, रीतियों और कुरीतियों कुरीतियों को दूर कर सकते हैं। जब पुरानी परंपरा, रीति रिवाज आदि दूर होगा तो हम इन नई धारणाएं, नई सोच उत्पन्न होगी। तो ये वो जो कविता दिया हुआ है उसका <clears throat> मतलब हुआ। अगला क्वेश्चन है, इंग्लिश में आ जाते हैं। इंग्लिश में क्वेश्चन था, Why was mother unhappy with Attila, तो ये आंसर हो जाएगा the mother was unhappy with Attila as Attila was not a strong and barking dog, it was rather friendly to humans and does not even stop thieves from stealing. Stealing. तो ये रहा ये answer. How did narrator come to know लड़की अंधी थी कैसे जाने, तो the narrator was also blind, so he asked one of the passenger to describe the girl appearance and he said that the that the <coughs> that he is she is beautiful but she is blind. She is यहाँ सी छूट गया है ना, that is that the is लिखा हुआ है, यहाँ सी होगा, ठीक है। तो ये <clears throat> उसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या था, अच्छा कोई पोयम था उसका बोला था चार लाइन उसके बारे में, है ना। तो ये चार, चार बात चार जगह खाली स्थान ऐसे चार जगह लाइन बनाया हुआ है, तो इसमें से आप चार किसी को भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो कोई भी चार लाइन यहाँ से लिख सकते हैं, ठीक है। अगला मैथ में आ जाते हैं, तो मैथ का <clears throat> पहला ऑप्शन में पचास डिग्री होगा, सी नंबर ऑप्शन। दूसरा में बनाने वाला है आयत का क्षेत्रफल। आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुना चौड़ाई, तो लंबाई है चौबीस, चौड़ाई है अठारह, तो चौबीस को अठारह से गुना करिएगा चार सौ बत्तीस हो जाएगा वर्ग किलोमीटर। उसके बाद तीसरा में एक त्रिभुज बनाना था सात सात सेंटीमीटर का, तो यहाँ कंपास रखिएगा, इधर काटिएगा, सात सेंटीमीटर का पहले लाइन खींचिएगा, ठीक है, ये सात है, सात सेंटीमीटर का लाइन खींचना है। उसके बाद एक बार कंपास यहाँ रखना है, सात सेंटीमीटर का कंपास बना लेना है, इधर काटना है, फिर यहाँ रख के इधर काटना है, जहाँ काटा उससे मिला दीजिए, हो जाएगा सात सात, ठीक है। उसके बाद वर्ग का क्षेत्रफल निकालना था चौथा क्वेश्चन में, वर्ग का क्षेत्रफल दिया हुआ था सोलह हज़ार नौ सौ, तो वर्ग का क्षेत्रफल का स्क्वायर क्षेत्रफल होता है भुजा स्क्वायर, तो भुजा स्क्वायर बराबर हो गया सोलह हज़ार नौ सौ। भुजा निकालना है तो भुजा स्क्वायर उधर रखो रूट, तो ये भुजा आ गया। अब विकर्ण, विकर्ण होता है रूट टू गुना भुजा, तो रूट टू गुना भुजा इतना है, तो रूट टू से इतना गुना करिए हो गया। इसका चाहे तो आप रूट तोड़ सकते हैं, नहीं तो इसको भी आंसर लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अगला क्वेश्चन, ये छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालना है, तो ये एक समांतर चतुर्भुज बना हुआ है, इस तरह से जो है समांतर चतुर्भुज है बाहर में और ये एक त्रिभुज अंदर है। तो समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकाल के अगर त्रिभुज को घटा देंगे तो छायांकित भाग का निकल जाएगा। ये है छायांकित भाग, ये वाला और ये वाला, ठीक है। तो टोटल निकाल के त्रिभुज को घटा देंगे, तो वही की है समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल तो आधार गुना ऊंचाई, त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है वन बाई टू आधार गुना ऊंचाई, तो आधार है छः गुना ऊंचाई है चार, तो छः गुना चार माइनस वन बाई टू आधार है छः गुना चार, तो छः गुना चार, छः चौके चौबीस हो गया, एक कट्टा दो दूनी चार, यहाँ छः दूनी बारह बचा, तो चौबीस में बारह घटाएंगे बारह सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक। अगला है ऊन के बारे में था, उनको संशोधित करने कौन कौन सा चरण से गुजरना पड़ता है, तो यहाँ पूरा डिटेल लिख दिया, आप चाहे तो चरण खाली लिख सकते हैं, अगर दो नंबर क्वेश्चन है तो यहाँ पे खाली इसको लिखिएगा। पहला में ऊन की कटाई करना है, दूसरा में विमार्जन, तीसरा में छंटाई, चौथा में धोना सुखाना, पांचवा रंगाई, छठा रीलिंग, ठीक है। उसके बाद अगला तेल उल को नाली में नहीं बहाना चाहिए, ये उसका आंसर है। खाना पकाने का तेल या पेट्रोल डीजल दो भी उसमें दिया हुआ उसको लिखिएगा। और वसा को नली में नहीं बहाना चाहिए, ये पाइपों को कठोर पदार्थों की परत जमा कर उन्हें अवरुद्ध कर सकता है। खुली नाली में वसा मृदा को के रंध्रों को बंद कर देती है, जिससे उनकी <clears throat> जल की, जिससे उसके जल को फिल्टर करने की करने की प्रभाव, प्रभाविता कम हो जाती है। तेल और वसाओं को कूड़ेदान में ही फेंकें, ठीक। अगला क्वेश्चन था क्या, उपचार, है ना। उपचार मतलब ये गंदा पानी है, गंदा जल है, उसको कैसे उपचार करते हैं, उसका कौन कौन सा चरण है। तो सबसे पहले जल कचरों को नलियों, नालियों की मदद से <clears throat> जगह जगह पर अवस्थित पंप हाउस में एकत्र किया जाता है। इसे पुनः मल जल उपचार संयंत्र तक लाया जाता है। यहाँ बने लोहे के जालियों की मदद से बड़ी वस्तु जैसे कचरे, कपड़े, प्लास्टिक के टुकड़े आदि को अलग छान लिया जाता है। इसके बाद प्राप्त जल को अवसादन टैंक में डाल दिया जाता है। इससे निलंबित कंकड़, बालू जैसे अशुद्धियाँ नीचे बैठ जाती है। इन अशुद्धियों को प्राथमिक कीचड़ कहा जाता है, ठीक है। इस कीचड़ को बाहर निकाल लिया जाता है, जिसे जीवाणुओं द्वारा अपघटित कर इसका उपयोग बायोगैस तथा जैव उर्वरक में किया जाता है। <clears throat> ये पहला चरण हुआ। दूसरा चरण को द्वितीय उपचार उपचार कहेंगे, द्वितीयक उपचार। इसके बाद उपचारित जल को खुले वा, वातन यानी टैंक में डाल दिया जाता है, खुले वातन टैंक में डाल दिया जाता है। यहाँ उपस्थित वायवीय जीवाणु जल में उपस्थित कार्बनिक पदार्थों को ऑक्सीकृत कर देता है। यह क्रिया पूर्णतः जैविक होती है। जीवाणु को श्वसन क्रिया के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, इसलिए ऑक्सीजन क्रिया को त्वरित को तीव्र करने के लिए बाहर से टैंक में हवा को प्रवाहित किया जाता है। इस उपचार के बाद बची अशुद्धियों को द्वितीयक कीचड़ कहते हैं। इससे भी जैव उर्वरक और बायोगैस बनाया जाता है। बायोगैस का उपयोग ईंधन के रूप में होता है। उसके बाद तीसरा चरण है। तीसरा चरण में क्या करते हैं, इसके बाद उपचारित जल को क्लोरोस क्लोरीनेशन टैंक में डाला जाता है, जिससे जल में उपस्थित हानिकारक सूक्ष्म समाप्त हो जाते हैं। इस उपचारित जल को जल स्रोत में प्रवाहित किया जा सकता है। इस जल का उपयोग सिंचाई तथा औद्योगिक प्रक्रमों में भी किया जाता है। जलकुंभी और यूकेलिप्टस भी तेजी से अपने आसपास के दूषित जल को अवशोषित करते हैं तथा वातावरण को शुद्ध जल वाष्प मुक्त करते हैं। तो ये आंसर उसका हो जाएगा, लंबा सा क्वेश्चन है। उसके बाद जैवमंडल क्या है उसको बताना था सोशल साइंस में। जैवमंडल का साधारण भाषा में अर्थ उस स्थान या भाग से है जहाँ जीव निवास करते हैं और अपनी संख्या को बढ़ाते हैं, ऐसे इसे जैवमंडल कहा जाता है। जैवमंडल के अंतर्गत स्थलमंडल, जल जलमंडल, वायुमंडल के सभी जीवों का समावेश होता है, ठीक है। जैवमंडल का विस्तार समुद्र के भीतर, तो ये इस तरह से इसको भी लिख सकते हैं या उतना ही लिखना काफ़ी है। उसके बाद मध्यकाल, मध्यकालीन भारत इतिहास का स्रोत कौन कौन सा है, तो तहकीक हिंद रचनाकार अलबरूनी, ताजुल मसीर रचनाकार सदरुद्दीन मोहम्मद हसन निजामी, तबकात नासिर नासिरी, लेखक मिनहाजुस सिराज। तो ये सब मध्यकालीन भारतीय इतिहास का स्रोत था। अमीर खुसरो द्वारा लिखित ग्रंथ, तारीख फिरोज शाही, फतवा जहानदारी, ये सब, ठीक। बाल शोषण की समस्या, तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के है, है ना, थोड़ा दूसरा टाइप का है कि बच्चों का शोषण हो रहा है तो आप इससे मतलब इस तरह से किस तरह से क्वेश्चन है थोड़ा सा देख लेते हैं। हाँ, आप लोगों द्वारा बच्चे को मानसिक और शारीरिक रूप से प्रताड़ित करते देखा या सुना होगा, इस प्रकार का अमानवीय व्यवहार को उदाहरण से दर्शायित, इस तरह का क्वेश्चन है। तो इसका आंसर हो जाएगा, हाँ ये आंसर हो जाएगा इसका, देख लीजिए। बच्चे निश्चल होते हैं, उनके व्यवहार में भी निश्चलता दिखाई देती है, परंतु समाज में कुछ विकृत प्रवृत्ति के लोग कभी-कभी उनके साथ अमानवीय बर्ताव भी करते हैं, जिससे बच्चे, बच्चों पर बुरा प्रभाव पड़ता है। ऐसे भी विकृत प्रवृत्ति के लोगों को अमानवीय व्यवहार की शुरुआत स्पर्श से होती है, अतः बच्चों को अच्छे एवं बुरे स्पर्श का ज्ञान होनी चाहिए। ये सब हो गया है ना। उसके बाद संस्कृत है, संस्कृत का ऑप्शन वाला तो बता दिए थे। तीसरा का आंसर हो गया मयूरः शोभनम नृत्यति। चौथा का हो जाएगा श्याम जाने का सह गच्छति, ठीक। तो ये रहा इसका आंसर। उम्मीद है समझ में आएगा, समझ में आएगा। अच्छा लगा तो लाइक और कमेंट करिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा ताकि सभी इसका लाभ उठा सके। मिलते हैं।